सुप्रीम कोर्ट के में जो ये मामला गया है कि बोला कि ये आधारहीन है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप बताइए तमिलनाडु सरकार को कि आप किस आधार पर लगा दिया। अब राहत मिल नहीं सकती है, राहत मिल चुकी है।
सबके समर्थकों को।
उनको अब पुलिस कस्टडी में नहीं रखा गया है, उनको जेल में रखा गया है। तो यहाँ पर यदि NSA हट गया इसका मतलब ये मत समझिए कि वो जेल से निकल जाएगा। बहुत उनके लोगों को ये लगता है कि केस NSA हटा।
नमस्कार, मैं हूं सैफ, आप देख रहे हैं News4Citizen. हमारे साथ शिवनंदन भारती जी हैं जो कि Patna High court के अधिवक्ता हैं। बहुत ही सरल भाषा में, बहुत ही आ, आम बोलचाल की भाषा में अपनी बातों को बताते हैं, अपनी आ, एक बेबाकी के रूप में रूप में जाने जाते हैं। हम इनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि जो Manish Kashyap पर अलग अलग जगहों पर आ, जो उन पर मुकदमा दायर किया गया है, इन तमाम चीज़ों पर इनसे बात करेंगे। और आपको ये भी बता दें कि जो 28 तारीख को NSA मामले में Manish Kashyap के ऊपर जो सुनवाई होना है, इन तमाम चीज़ों पर इनसे पूछेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या 28 तारीख के बाद जो आने वाला ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो नोटिफिकेशन आने वाला है, उन्हें कितना राहत मिलेगा। हम ये भी जानेंगे कि क्या यदि NSA हट जाता है तो इसमें आ, उन पर जितने भी मुकदमा अब तक दायर हैं, इन तमाम मुकदमा हट जाएगा या कुछ मुकदमा रहेंगे, और भी आ, किस तरह से तमाम चीज़ें चलेंगी, इन तमाम चीज़ों पर हम शिवनंदन भारती जी से बात करेंगे। नमस्कार सर।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।
आ, सर, वो उसको हटाने की बात चल रही है NSA को।
देखिए, NSA के संबंध में जो आप बेसिकली आप चीज़ समझिए कि NSA जो किसी व्यक्ति पर लगता है वो कुछ खास परिस्थिति में लगता है और उसमें खास करके जब कोई व्यक्ति की इतनी हैसियत हो कि जिससे वो उसके राज्य को या पूरे देश की सुरक्षा को जब खतरा हो तो तो सुरक्षा का आ, का ग्राउंड पे आधार पर किसी पर NSA लगता है या फिर वो कि कोई आतंकवादी गतिविधि हो उस पर लगता है। बहुत सारा कुछ ग्राउंड है सेक्शन थ्री में NSA का जो है, उन्नीस सौ अस्सी में ये एक्ट आया था, तो उस आधार पर ही ये लगाया जाता है। अब लेकिन सुप्रीम कोर्ट के में जो ये मामला गया है कि बोला कि ये आधारहीन है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप बताइए तमिलनाडु सरकार को कि आप किस आधार पर लगा दिया। अब एग्जाम्पल के तौर पर आप समझिए कि कोई व्यक्ति, बहुत साधारण शब्दों में मैं समझा रहा हूँ कि किसी व्यक्ति पर इल्ज़ाम है कि उसने लप्पड़ थप्पड़ से किसी व्यक्ति को मारा, लाठी डंडा लप्पड़ थप्पड़, अब उसमें तीन सौ तेईस लगाया। अब इसके बाद पुलिस क्या करती है, उसमें बाद में आर्म्स एक्ट लगा देती है। तो आर्म्स एक्ट कब लगेगा? जब गोली बंदूक बम बारूद का जो है सो जिक्र हो तब। तो भाई यहाँ लाठी डंडा में आप बंदूक का माने आर्म्स एक्ट लगा रहे हैं तो उसको बेवकूफ़ समझा जाएगा। जज साहब फटकारेंगे, बोलेंगे किस हैसियत से तुमने ये लगा दिया, आखिर क्या कारण है कि तुमने आर्म्स एक्ट लगाया। और यदि वो अनुकूल जवाब नहीं दे पाते हैं तो उसको बोलता है कि इसको हटाओ। ठीक उसी तरीके से इस केस में Manish Kashyap पर जो इल्ज़ाम था वो था कि उसने दिग्भ्रमित करने वाले कुछ न्यूज़ को फैलाया, तो इससे NSA का जो संबंध है वो उचित नहीं बैठता है, और माने बैठता है नहीं बैठता, it will be decided by the court. तो कोर्ट ने कहा कि आप मुझे बताइए कि आप किस आधार पर आप कह रहे हैं कि इससे राष्ट्र को सुरक्षा का खतरा है या राज्य की सुरक्षा का खतरा है, और यदि वो संतोषजनक जवाब नहीं देगा तो वो हट सकता है। तो इस लिहाज से एक तो ये बात है, और बहुत हैरानी जताते हुए कोर्ट ने कहा कि देखिए, एक अधिवक्ता होने के नाते हम लोग कोर्ट के फेस से भी बहुत कुछ पढ़ने की कोशिश करते हैं। हालांकि कोई ज़रूरी नहीं कि हर बार आप उनके फेस को पढ़ के सही आकलन कर लीजिए। मौसम वैज्ञानिक जिस तरीके से मौसम के मिजाज को कह दे, देख के कह देता है कि ये चीज़ होगा गणना करके, तो कुछ हद तक कानूनी बात और कुछ हद तक हाव भाव और कोर्ट के कंडक्ट से भी हम लोग प्रिज्यूम्पशन करने लगते हैं कि शायद इस तरह की बातें हो सकती है। तो इस केस में भी हाव भाव से व्यतीत होता है कि शायद इसको राहत भरी खबर मिले अट्ठाईस तारीख को और NSA इसके खिलाफ जो लगा है वो हट जाए। और दूसरा जो रिलीफ इसने मांगा है कि, कि सारे केसों को मर्ज कर दिया जाए एक जगह, तो वो और बिहार में ही केस चले, तो उसके तरफ जज साहब का प्राइमा फेसाई मूड से लगा कि वो कर सकते हैं। इन तमाम बिंदुओं पर जब अट्ठाईस तारीख को सुनवाई होगी तब आप ये कह सकते हैं कि आगे क्या होगा ये। लेकिन वो टोटल चीज़ जज साहब के के ऊपर निर्भर करता है, क्या इनके खिलाफ उधर से जो कपिल सिब्बल साहब को तमिलनाडु ने जो रखा है अपने अधिवक्ता के तौर पर, तो वो अपना दलील देने में सक्षम हो पाते हैं कि नहीं, ये तमाम परिस्थितियों पर निर्भर करता है। यहाँ पर यदि NSA हट गया, इसका मतलब ये मत समझिए कि वो जेल से निकल जाएगा। बहुत उनके लोगों को ये लगता है कि केस NSA हटाओ जेल से, ऐसी कोई बात नहीं, उसकी बेल की प्रक्रियाएं हैं। अभी वो सुप्रीम कोर्ट में उनका मामला बेल के लिए नहीं गया है, वो सुप्रीम कोर्ट में अभी गया है कि सभी केसों को एक जगह आप भेजिए, मर्ज किया जाए और NSA हटाया जाए।
मर्ज किया जाए।
और सुप्रीम कोर्ट में जानकारी के लिए मैं बता दूं कि डायरेक्ट बेल के लिए आप आवेदन नहीं दे सकते हैं। बेल जब कभी भी स्टार्ट होगा निचली अदालत से होते हुए वहां तक गुजरती है। तो आपको पानी जो है सो पहाड़ से चलती है नीचे की ओर, न कि नीचे से वो पहाड़ के ऊपर जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट पहाड़ है, वहाँ से आप जो चाहिएगा कि डायरेक्ट माने हम वहाँ तक जाएंगे वो नहीं, एक चैनल है, चैनल के माध्यम से ही वहाँ तक पहुँच सकते हैं, यही बात है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ अधिवक्ता शिवनंदन जी। इन्होंने क्या कुछ कहा इस वीडियो के माध्यम से देखिए। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। फेसबुक पेज पर देखना है तो फॉलो जरूर करें। जब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।